हमारे भैया चमरा भैया को जीत दिलाना है। ये वो hemant soren है जिसने सरना धर्म कोड को विधानसभा से पारित करवाया कि आपका भाई hemant soren, आपका दादा hemant soren, आपका बेटा hemant soren jharkhand में हमारी बिटिया बहनों माताओं के लिए, हमारी आधी ताकत आधी शक्ति के लिए झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना लेकर के आया है। 3 से 4 किस्त इसकी जा चुकी है और दिसंबर से इसकी राशि बढ़ करके 2500 होने जा रही है। प्रति माह 2500, साल का 30,000। आपकी अपनी अबुआ सरकार ने, आपकी अपनी हेमंत सरकार ने बिजली बिल माफी कराया है 37 लाख परिवारों का। और जिस तरीके से हमारे बड़े भैया चमरा भैया ने अपनी आवाज को बुलंद किया है और इनसे हम प्रेरणा लेते हैं। हमारे बड़े भैया का नंबर कौन सा है? आपका बटन कहाँ दबेगा? अपना दोनों हाथ उठा करके चमरा भैया को दोनों हाथ उठाइए।
देखिए, झारखंड में चुनावी सरगर्मी तेज है और इस सरगर्मी के बीच जो है चुनावी जो प्रचार है वो बढ़ चढ़कर बोल रहा है। इस वक्त हम ये बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र के ये जो आप मैदान देख रहे हैं, देवीडीह स्कूल मैदान है। इस मैदान में कल्पना सोरेन जो है यहाँ पर आई थी और कल्पना सोरेन ने यहाँ पर आकर जो है माहौल को ऐसा बना दिया मानो कि जैसे कि यहाँ पर जितने लोग आए थे उनके सुर में सुर जो है मिलाते हुए दिखे। तो कल्पना सोरेन जो है यहाँ पर आई और चुनावी जनसभा को यहाँ पर संबोधित किया और उनके साथ महागठबंधन के jmm प्रत्याशी चमरा लिंडा भी उपस्थित थे और उनके साथ अन्य कार्यकर्ता भी उपस्थित थे। और उस उपस्थिति में जो है कल्पना सोरेन ने अपना संबोधन शुरू किया और अपना संबोधन शुरू करने के साथ ही वो पूरी तरह से अपनी बातों को रखा और मुख्यमंत्री hemant soren की जमकर तारीफ की। तो कल्पना सोरेन क्या कहते हुए नजर आ रही है, आपको सुनाते हैं।
आपकी हिस्सेदारी, आपको हमारी महागठबंधन सरकार, हमारे भैया चमरा भैया को जीत दिलाना है और इनकी आवाज को बुलंद करना है, अपनी आवाज को बुलंद करना है, hemant soren जी की आवाज को बुलंद करना है। ये वो hemant soren है जिसने सरना धर्म कोड को विधानसभा से पारित करवाया और आगे जाकर के ये केंद्र में बैठे लोग उसे दबा करके बैठ गए हैं। लेकिन जब झारखंडी सरकार सरना धर्म कोड विधान तो विपक्ष में बैठे आदिवासी नेता इस बात का समर्थन क्यों नहीं करते हैं और वो हमारी जनभावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम क्यों करते हैं? ये आपका दोहरा चेहरा है। आप पार्टी के हिसाब से जाना चाहते हैं, आप जनभावना के हिसाब से नहीं जाना चाहते। लेकिन आज आपकी आवाज बुलंद करने का काम किसने किया है? आपकी आवाज बुलंद करने का काम hemant soren जी ने किया है। आपकी आवाज को बुलंद करने का काम चमरा भैया लड़ रहे हैं। और जिस तरीके से हमारे बड़े भैया चमरा भैया ने अपनी आवाज को बुलंद किया है और इनसे हम प्रेरणा लेते हैं। ये जब भी घर आते थे, मेरी जब भी इनसे मुलाकात होती थी, ये मुझे बहुत सारी बातें बताते थे। आदरणीय दिशम गुरु शिबू सोरेन जी की बात बताते थे, जो मेरे ससुर जी हैं, कि क्या सोच लेकर के झारखंड बना है और हमको उसी सोच में आगे बढ़ना है। लेकिन अगर ये विपक्ष के लोग रहेंगे, बीजेपी के लोग रहेंगे, ये हमें बांटने का काम करेंगे। लेकिन हमें संगठित होकर के यहाँ विशुनपुर से, इस विधानसभा से भैया को जीत दिलवाना है। ये आप लोगों को संकल्प लेकर के जाना है। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, यहाँ पे मतदान की कौन सी तारीख है? हमारे बड़े भैया का नंबर कौन सा है? सब लोग हाथ उठा के दिखाइए, कौन सा नंबर है? एक नंबर। एक नंबर में चुनाव सा कौन सा? हमारी माताएं बहनें बताइए कौन सा? आपका बटन कहाँ दबेगा? अपना दोनों हाथ उठा करके चमरा भैया को, दोनों हाथ उठाइए। हमारे आदरणीय बड़े भैया चमरा भैया को और से फिर से झारखंड मुक्ति मोर्चा के हमारे भैया, हमारे चमरा भैया को फिर से आपकी सेवा करने का मौका देंगे। इनको मजबूत कराइएगा। यहाँ से लोगों की जान की रक्षा करवाई थी, भूख से किसी की मौत नहीं होने दी। और झारखंड में आप लोगों को जान करके अभी खुशी होगी कि झारखंड में 40 लाख लोगों को सर्वजन पेंशन की योजना से जोड़ा जा चुका है। 1000 रुपए की राशि उनके अकाउंट में अक्टूबर तक जा चुकी है। क्यों कर रहे हैं hemant soren जी? वो चाहते हैं हमारे बड़े बुजुर्ग जिन्होंने झारखंड लड़ाई में आदरणीय दिशम गुरु शिबू सोरेन जी का साथ दिया, उनके परिवार ने तपस्या की, उन्होंने खुद ने तपस्या की, आज उनकी बुढ़ापे की लाठी hemant soren जी बनकर के खड़े हुए हैं। आज झारखंड में आप देखेंगे शिक्षा के स्तर पे सरकारी स्कूलों में जिन सरकारी स्कूलों को बीजेपी वालों ने बंद किया था, वो सरकारी स्कूलों को खुलवा करके उसे सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में बदलने का काम किया जा रहा है। 18 से 20 वर्ष सबसे ज्यादा शासन यहाँ कौन किया? यहाँ सबसे ज्यादा शासन किया भाजपा के लोग, एनडीए के लोग। और इन्होंने क्या किया? इन्होंने कभी हमारी बिटिया बहनों माताओं के लिए कोई ऐसी क्रांतिकारी योजना लाई? हमारे बड़े बुजुर्गों की लाठी बनने का काम किया? हमारे युवाओं के लिए डट करके खड़े होने का काम किया? ये कभी नहीं चाहते, ये कभी नहीं चाहते कि आपकी आवाज बुलंद हो। इसलिए झारखंड में पहली बार, ये पहली बार हो रहा है कि आपका भाई hemant soren, आपका दादा hemant soren, आपका बेटा hemant soren झारखंड में हमारी बिटिया बहनों माताओं के लिए, हमारी आधी ताकत आधी शक्ति के लिए झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना लेकर के आया है। ये क्यों लाए हैं? वो इसलिए लाए हैं कि हमारी माताएं बहनें चाहे देहात में रहे चाहे शहर में रहे, आज आप यहाँ पे भी आए हैं, आप अपने घर में अपने पति, अपने बच्चों, अपने सास ससुर परिवारजनों की सेवा करती हैं। आज यहाँ पे भी अगर आप आए हैं तो घर में सारा काम निपटा करके, खाना बना के, खिला के, पिला के, दरवाजा में ताला लगा के आप यहाँ आए हैं। तो आप सोचिए कि एक माँ बहन किस तरीके से पूरी निष्ठा के साथ अपने परिवार के लिए दिन रात काम करती है। वो ज़्यादा कुछ नहीं उम्मीद रखती है, वो थोड़ा सा सम्मान चाहती है, थोड़ा सा आत्मा सम्मान चाहती है। और ये झारखंड में पहली बार हुआ है कि हमारी बिटिया बहनों को प्रति माह राशि आर्थिक स्वरूप में देने का काम किया है। 3 से 4 किस्त इसकी जा चुकी है और दिसंबर से इसकी राशि बढ़ करके 2500 होने जा रही है। प्रति माह 2500, साल का 30,000। जितनी भी हमारी बिटिया बहनें हैं 18 वर्ष से 49, आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपए दिसंबर से जाएगा और ये आपका हक है। आपकी अपनी अबुआ सरकार ने, आपकी अपनी हेमंत सरकार ने बिजली बिल माफी कराया है 37 लाख परिवारों का। आप लोगों का बिल माफी हुआ है कि नहीं हुआ है? हुआ है, हुआ है। तो आप सोचिए और आप इस बातों को जहन में डालिएगा और जब भी जाइए करने के लिए अपने दिल पे हाथ रखिएगा और ये सोचिएगा कि इस महंगाई के मार में आपके महंगाई का बोझ किसने उठा करके उसको हल्का किया है। आपको सिर्फ एक नाम याद आएगा और वो नाम होगा hemant soren। आज अगर आपके सम्मान के लिए Jharkhand में पहली बार ऐसा क्रांतिकारी ये कदम उठाया है तो आपको सिर्फ एक नाम याद आएगा, hemant soren.
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।